दोस्तों शरुवात करता है होटल किंग पार्ट 8 की मोने जेवान के घर से बाहर निकलती है और वहाँ पर बाहर जोगव कड़ा होता है फिर वहाँ पर जेवान ही बहुं जाता है जेवान जॉद्फे जाता हूता है कि आप यहांपर क्या कर रहा हो जॉंगो बोर रहा होता है कि मुझे तुम्हारी चिंता था क्योंकि तुम मेरी पार्टी से डिसेपेट हो गए तै अचानक से बट मुझे नहीं बताता कि मोने तुम्हारे साथ में होगी और मोने को मैंने थैंक्यू भी नहीं बोरा उसके गिफ्ट के लिए मोने गुसर से जॉंगो की तरफ देख लिए और बोर्ट होती है कि तुम्हें एक मर्डर हो मैंने सब को सुन लिया है कि तुमने मेरे फादर के साथ क्या किया था वो भी फिर वो टेप रिकॉर्डर बाहर निकालती है और उसे ओन कर देती है फिर दोनों सुन रहे होते हैं कि उसमें जॉंगो की बाते होती है तब ही जेवान वो टेप रिकॉर्डर लेता और उसे तोड़ देता है जोंगो मोने से बोल रहा होता है कि अब तुम क्या करोगी और वैसे भी स्टेप रिकॉर्डर में जेवान की अवास थी तुम्हें क्या लग रहा है कि मैं ऐसे उस लटके को स्पॉंसर कर रहा था और वो तुम्हारे फादर से कोइंसिडेंटली मिला कोई तुम्हारे फादर को मेडिसन दे रहा था और किसी ने साथ ही मैं उस जॉक्टर को भी छुपा दिया था और तुम्हें पता है कि ये सब किसने किया है जेवान ने क्यों जेवान मैं सच बोल रहा हूँ न तो फिर जेवान मोने की तरफ देखता है और हाँ बोलता है मोने जोंगो को अपर थूख देती है तो फिर जोंगो गुस्ता आता है और वो जेवान से बोल रहा होता है कि तुमने मोने को क्या सिखाया और वो जेवान को पीटना स्टार्ट कर देता है फिर मोने जेवान को बचाने के लिए उसके सामने आ जाती है जोंगो मोने से बोल रहा होता है कि अगर तुम्हें पुलिस में रपोर्ट करनी है तो फिर तुम कर सकती हो मुझे कोई प्रब्म नहीं है जब तक कि मैं जेवान के साथ में रहूँगा कहीं पर भी ये कहकर जोंगो मोने से चला जाता है फिर जेवान और मोने अपने घर में जाते हैं मोने जेवान से बोल रही होती है कि तुम मुझे ये सब बता सकते थे तुम भी हट हो रहे हो बर तुम मुझे बता नहीं रहे हो और तुम मुझे ये कहो कि ये सब जूट है और तुम ये कहोगे तो फिर मैं तुम पर ट्रस्स कर लूँगी और वैसे भी अकर तुम्हारा कुछ भी कॉंट्रिविशन है मेरे फादर की डैथ में तो फिर ये सब तुमने ली जोंगो भी वैसे किया है वो तुम्हें थ्रेटिन करता था और काफी पीड़ता भी था जेवान पूश रहोता है क्या तुम मुझे माफ कर सकती हो फिर मोने बोर्ट ही होते है कि तुमने कुछ भी नहीं किया है जेवान माना करता है कि मैंने ये सब किया है मैंने तुम्हारे फादर को जानमच के अप्रोच किया और उन्हें ये मेडिसिन दी और साथ ही मैंने उस डॉक्टर को भी चुपाया था मोने पूश होते हैं कि मेरे फादर ने तुम्हारे साथ क्या किया है और वैसे भी अगर तुमने ये सब किया है फिर उने बदा जी होते है कि एक रड़के मेरे फादर को मारा है और साथ यह मुझे सेड्यूस करनी कोशी भी किये अब वो मेरे होटर को बरबाद कर रहा है आपको इसी वक्त यहां पर आना होगा और से अरेश्ट करना होगा फिर मोने वो फोन फेकती है और वहाँ से चली जाती है उसके जाने के बाद जेवान को बजलता है कि मोने ने कोई इन्वालिड नमबर डायल किया होता है और वो नाटक कर रही होती है बात करने का मोने अपने घर पहुसती है और वहाँ पर जेवान का वो टॉई ले थी जो कि उसे गिफ्ट में दिया होता है जेवान ने वो टॉट गया होता है तो फिर मोने रोल लग जाती है और बोल रही होता है कि अब मैंसे फिक्स नहीं कर सकती हूँ जेवान याद कर रहा होता है कि जिसन जोंगो ने से डॉक्ट किया होता है उसके अगले तुम को चर्च लेकर जाता है और वहाँ पर एक आदमे का फिरल चल रहा होता है और यह वही आदम होता है जिसको की गलती से जेवान ने मार दिया होता है जोंगो जेवान से बोल रहा होता है कि अगर तुम अभी भी वापस जाओगे तो फिर वो सारे लोग तो में मडरी बोलेंगे क्या तुम वापस जाना चाहते हो जेवान जाने से मनाए कर देता है फिर जोंगो खुश हो रहता है कि चलो मैं तुम ऐपने साथ लेकर जलता हूँ फिर जेवान उससे बोह रहता है कि आपको रुखना होगा आपको मेरे साथ में मेरे भाई को भी लेना होगा जौंगू बोल रहा होता है कि तुम दोनों real brother's नहीं हो फिर जेवान बोलता है कि मैंने promise किया उससे कि मैं उससे इलग नहीं होगा फिर वो अपने भाई के पास जा रहा होता है तब ही इसे जेवान ने वो करण अपने पास रखी होती है अगले दन वो होटल में होते हैं और वहाँ पर एक स्टाफ मेंबर की मीटिंग चल रही होती है तो फिर मोने जेवान से काफिर रूटली विएफ कर रही होती है उसकी कोई भी बाते नहीं मान रही होती फिर वो एक announcement करते हैं और बोलते है कि अगले हफ़ते हमारे होटल में एक culture performance हो की charity के लिए सबकोस event के लिए preparation करने हैं फिर इसके बाद meeting खतम हो जाती है फिर वो बहार जाते हैं तो फिर जेवान मोने के पास चाता है उससे पूछ आउता है कि आ तुम्हें मोरा resignation writer चाहिए तो फिर मोने मना करते हैं कि मैं तुम्हें सफर करते हैं जितना कि मेरे फादर ने किया है तुम्हारे और जॉंगू के लिए जेल फिल्कू ठीक जगे नहीं है इस वैसे तुम्हें मैं अपने साथ में रखोंगी और हर रोज सफर करवाऊंगी तुस देर बाद बैक मी मोने के पास जाती है मोने इससे पूश होती है कि तुम्हें मुझे वो टेप रोज़र क्यों दिया तुम्हें वो पॉलिस सेशन लेकर जाना चाहिए था बैक मी पूश होती है कि तुम किसे पहले अटेक करना चाहती हो जॉंगू को या फिर जेवान को जिसने कि तुम्हें अपने स्वीट वर्ट से टैम्ट किया और साथ ही में तुम्हें यूज भी किया बट लगता है तुकि जेवान को अटैक नहीं कर पाओगी क्योंकि तुम्हारे दिल में भी इसके लिए फिलिंग्स है और मैं तुम्हें तुम्हें पहले ही काता है कि तुम्हें किसी पर ट्रस्ट नहीं करना है मोने बोर्ट ही होती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है और मैं उस पर ट्रस्ट नहीं करती हूँ बट मैं नहीं जानती हूँ कि मुझे क्या करना है तोकि मुझे लगता है कि वो मुझे ज़्यादा हट होता है जेवान जॉओंगो से मिल रहा होता है और उस एवेंट के बारें बढ़ा रहा हो, तो बोर रहा होता है कि आपको इस एवेंट पार्टिपेट करना चाहिए और साथ ही में कुछ गरीब बच्चों को स्पांसर करना चाहिए जोंग उसकी बात मान जाता है कुछ देर बाद सुवान मोने के आफिस में जाती है और वहाँ पर से मिल रही होती है फिर वह से बता रही होती है कि जो बुजिन फान के चेर्मेन है उन्हें जोंग और जेवन को इन्वाइट किया है एक कॉंट्रेक्ट साइन करने के लिए ये सुनने के बाद मोने वहाँ से चली जाती है फिर वहाँ पर जेवन आता है सुवान जेवन से बोड़ रही होती है कि तुम मुझे ये सब मोने को उसलिए कहना चाता थे क्योंकि तुम ये सिचुएशन एंटिसिपेट कर रही थे जेवन हाँ बोलता है फिर सुवान बोड़ रही होती है कि चाहे तुम कितने ही बदल जाओ बड़ तुम मोने को हाम नहीं पुझा सकते हो और यही सेम कंडिशन मोने के लिए है मोने बोड़ रही होती है और वहाँ पर सुन में उसे मिल रही होती है फिर उससे बोल रही होती है कि मैंने सुनाया कि तुम जोंगू को अपनी लैंड बेचने वाले हो सुन में मोने को वहाँ से जाने के लिए बोल रहा होता है मोने बोड़ रहे होता है कि यह तुम्हारा होटल नहीं है यहां पर टुम्हारा होता है कि तुम्हारा होता है। फिर वहाँ पर उसके फादर आते हैं और वो बोर्ड रहे होते हैं कि सुन्वू मेरे साथ कभी भी हसता नहीं है बट वो मोने के साथ हस रहा है। तो उसदेर बाद वहाँ पर जॉंगो और जेवन पहुंच आते हैं फिर वो सारे एक मीटिंग कर रहे होते हैं। सुन में बोल रहा होता है कि मुझे कोई फिर्फ नहीं पड़ता कि लैंड पर क्या बनेगा कसीनो या फिर कल्चरल पाग बैस मैंसे बेचना चाहता हूँ फिर वो बोली लगाना स्टार्ट कर रहे होते हैं तो फिर वहां पर मोने भी होती है और वो जॉंगू से डबल बोली लगा रही होती है जेवान मोने को पसाथ भार लिखा जाता है कि तुम रुक जाओ यह सब मत करो मोने बोल रही होती है कि अगर तुम जॉंगू का साथ दोगे तो फिर मैं एक्सपोस कर दूँगी कि तुम कैसे इंसान हो जेवान बोल रहा होता है कि अगर तुमने मेरी और जॉंगू की रिपोर्ट कर भी दी जेवान बोल रहा होता है कि तुम कोई भी रिवेस्ट मत करो क्योंकि मैं नहीं मानूँगा और तुम मेरे और जॉंगू खलाफ नहीं जीत पाओगी चाहे तुम कुछ भी करो सुनवें आँ जॉंगू के साथ कॉंटर साइन नहीं करता है पिर जेवान और जॉंगू साथ में वापए जा रहे होते हैं जोंगू पूशा होता है कि मोने वाँ पर क्या गह 2004 किआ रही ती क्या यह भी कोईसिडbur borrowed का रात को जेवान अपने घर के बाहर होता है जेवान मना करते हो कह रहा होता है क्या तुम पागल हो गई हो मोने हाँ बोलते हो कह रही होती है कि मैं एक लड़के की पुलिस में रिपोर्ट में नहीं करती हूँ यहां तक कि मुझे पता है कि उसने मेरे फादर को मारा है जेवान बोर रहा होता है कि तुम बहुत यादा इजी लड़की हो इस वैसे मैं तुम्हें आसानी से सेड्यूस कर पाया अब तुम्हें पता चल गया कि तुम यहां से जाओगी फिर मोने वहां से चली जाती है मोने के जाने के बाद जेवान वो टॉट हाता अपने घर में लेका चला जाता है फिर वो किसी से बात कर रहा हो तेक डील के बारे में अगले दन सुबह मोने जॉगिंग कर रही होती है तो फिर वहां पर सौंक्षे भी जाती है और वो मोनेस से बोढ़ रही होती है कि लगता है कि तुमने जेवान को डम कर दिया है इस वैसे अब मैं उसे अपने साथ रखूँगी बट तुम बाद मैं उसे मुझसे मागना मत मैं सोच देती कि सिरफ मैं ही जेवान का पेन देख सकती हूँ बट उसने मुझे बताया कि तुम भी उसका पेन देख सकती हो और साथ ही मुझे कमफर्ट भी कर सकती हूँ और वो तुमारी वैसे काफी खुश पीज़ा इस वैसे मैंने उस पर give up कर दिया था और तुम उसे जाने दे रही हो ना कि उस पर give up कर दिया और future में तुम ये regret करोगी नहीं मैं तुम्हें स्टील करने दूँगी जेवान को मुझसे ये कहकर सौंग जेवान से चली जाती है कुस देर बात मोने अपने घर पहुसती है देखती है कि वहाँ पर जेवान दोने साथ में से जा रहे होते हैं अभी वहाँ वर रोमन ली पहुचाता और मोने इससे देख लेती है फिर मोने को याद है रहोता है कि बैक्मी ने बोला होता है मोने रोमन ली से बोढ़ रहे होती है कि मैं तुम्हारे सो कॉंट्रक नहीं करना चाहती है तो फिर रोमन ली बोलता है ऐसचे कोई बात नहीं है हम दोनों साथ में लूट कर सकते हैं फिर हम बात करेंगे इस बारे में जूंगो जेवन के साथ होटल के और अडिटरियूम में होता है और वहाँपर मैजिक की प्रैक्टिस कर रहा होता है औस तर् sedan प्रैक्टिस करने के बाद जेवन अपने उफ्सम चलालता है फिर वहाँपर सुवन आती Earth से बादार ही होती है पिर रोमंल Li वहांते हैं फिर सथे पहां जेवन रोमंल ली पेसे हैं और उससे पोछ रहा होता है कि तुम मोने से क्यों मिल रहे हो ुं मैंने वैसी मना किया था कि तुम मोने के पास मैं जा जाओ, तो फिर रोमंलन ली बोल गड़ रहा हुता है। परसनल इंट्रेस्टना है इस विसे मैं जाऊंगा और मैं उनके साथ डील हुआ करता है कि जोग मुश्त पर ट्रस नहीं करते हैं तब ही वहाँ पर बेंग मैं पहुँच जाती है और तुम जेवांसे दूर हो क्योंकि तुम इसे हैंडल नहीं सकते हो रोमन ले उसकी बात मान जाता है फिर वो बोर्ड रहा होता कि मोने बहुत जादा पैशनेट है अपने वर्क के लिए क्योंकि वो मेरी डील के लिए अपने सेल्स भी देने को त्यार है कुछ देर बाद आडिटॉरियम में वो इवन्ट स्टार्ट हो जाता है और वहाँ पर जो स्टाफ मेंबर होते हैं वो परफॉर्म कर रहा होते हैं जोंगो उन सारे बच्चों के वारे में कुछ उटा सीधा बोर रहा होता है तो फिर जेवान उस सारी बाते रिकॉर्ड कर लेता है जेवान वो आडियो क्लिप उस आडिटोर्य में प्ले कर देता है तो फिर सारे लोग उसको सुन लेते हैं सारे बצ्चे वहां से जा रही होते है तो फिर जोंगो वहां पर आतर और पूश रहोता है कि सब कहँ पर जा रहे है वहांपर जोंगो को वाइब और सकी बेटी भी होती है और यह सब सुनने के येँगाद वह भुश्सम में वहां से चली जाती है कि बाद जोंगू बाहर जाते है तो फिर वहाँ पर मोने आती है और वो जोंगू का मज़ाग उड़ा रही होती है जोंगू पूश्ट रहोता है किया यह सब तुमने किया है मोने बोढ़ रही होती है कि यह बात important नहीं है बेलकि यह important है कि सारे लोग जान गए कि तुम किस टाइब के person हो जौंगू कुछ से बोड़ रहा होता है तुम्हें के लगता है कि तुमने यह सब किया और मैं तुम्हें ऐसे ही जाने दूँगा मुने याद कर रही होती है कि जब यह event स्टार्ट होने वाला होता है तो फिर सुन उसके पास आये तो उसे बोड़ रही होती है कि यह event जेवान ने बहुत यह जिदेकर से प्रिपेर गया है और यह काफी इंट्रेस्टिंग होने वाला है मुने कुछ बे नहीं बोलती है और वहां से चली जाती है शाम को जेवान सौंग चे के रैशनल में होता है फिर सौंग चे उसके पास आते हैं उससे पूश होती है कि तुम्हारा शोग तो काफी अच्छा गया है बन तुम अभी भी सैटिस्वाइ नहीं लग रहे हो जैसा तुमने बोला तो मुझे करने को मैंने वैसा कर दिया है सारे रिपोर्टर अप जौंगो के बारे मां आर्टिकल्स लिखेंगे अगली सुब्य तक जो भी जौंगो की स्टोरी है वो सारे वायरल हो जागी शोचल मीडिया पे फिर वो जैवान के और पास जाते हैं उससे बोल रहे होते हैं कि मैंने मोने से बोल दिया है कि अब मैं उसे तुम्हे अपने आपसे स्टील नहीं करने दूँगी और मैं तुम्हें ये वार्निंग के लिए बोल रही हूँ ताकि जब भी तुम मेरे साथ रहो, तो फिर तुमें careful होना होगा तबी जेवाँ के पास Jong-uk call आता हुड और वो उससे मिलने के लिए चाहता हुड उससे मिलने के बाथ, जॉखो पूछ रहाता है कि तुम कहा पर थे जेवन बोर रहा होता है कि मन रिपोर्टर्स को रोग रहता है और आप मुझे माप कर दो क्योंकि मैंने आपको नहीं बताया कि माइक हमेशा ओन रहते हैं एफेक्ट के दोरान फिर वो अपनी स्टिक लेता है और जेवन को बीटने जा रहा होता है जेवन स्टिक पगड़ लेता है और बोर रहा होता है कि रिपोर्टर भी भी बाहर है को यह सब नहीं करना चाहिए और यह कहागा फिर जेवन वहाँ से चला जाता है मोने जेवन के घर के बाहर खड़ी होता है उसका वेट कर रही होती है फिर उससे बोर्ड ही होती है, जॉंगो ने मुझसे कहा है कि वो इसे ऐसे नहीं जाने देगा और मैंने उससे बोल दिया है कि वो मुझसे फाइट कर सकता है, अब तुम्हें चूज करना है कि तुम जॉंगो का साथ दोगे या फिर मेरा जेवान कुछ बेनी बोलता है, मोने वहां से चलिज जाती है मोने अपने घर पे पहुशने के ये बाद लिवन ली को कॉल करती है, उससे बोर्ड ही होती है कि तुम्हें इस शेर घुना चालते हैं, मैं तुम्हें कि खुवाने के लिए तयार हो, मिरे पस टाइम है अकले दिन जॉंगो अपने ऑफिस पहुशता है, तो फिर वहां पसे डेक्स पर एक लेटर मिलता है जॉंगो याद कर रहा होता है कि आज से कई साल पहले हो यहाँ पर आया था और यहाँ पर एक लड़की रहती थी जॉंगो उस लड़की को जानता था और वो उससे माफी मांग रहा होता है तब ही वो लड़की जॉंगो को वहां से जानने के लिए बोलती है तो फिर लेडी बोर्ट की होते है कि ये मेरा ही नाम और मैं ही यह यह पर रहते हूं फिर जोंगू वहाँ से चला जाता है मोने रोमन लीके साथ होती है और उसका कुछ लोग पीशा कर रहे होते हैं और वो आदमी होते हैं जोंगू के जेवान अपने ओफिस में सुनव को बिलाता और उसके पूछ रहा होता है कि तुम्हारे फादर क्या करते हैं जेवान बोर्ट रहा होता है कि मेरे फादर फार्म में काम करते हैं कैसे कोई प्रॉलम मेरे यहां पर काम करने से जेवान माना करता है कि दूसरी problem है तुम मेरे खिलाफ गए, इस वैसे तुम deserve करते हो fire होना सुनोओ बोर्ट रहा होता है मैं एबात मानने को दयार हुआ हो बत उसका क्या कि तुम भी मोने खिलाफ गए, बलकि वो एक chairman है जेवान बोड राह हुता है कि ये हमारे उपर नहीं है, इसके भी मैं तुम्हें फायर नहीं करना चाहता हूं तब यूँ देखता है कि उसकी रोमक के बार चेवन कड़ा होता है, जेवान ना ही रोमनली को बताया होता है, कि तुम्हारा और मोनी का पीछा जोंगू की लोग कर रहे हैं, कुछ दिर बात करने के बात फिर जेवन वहां से चले जाता है, मोने के पास जेवन का मेसेज आता ह कि मोने वहाँ पर गयी है फिर जेवान भी उसी घर में जाता है जो मोने को महाला लेखर जा रहा होता है तब ही महाँ पर कोई आदम हाता है और वो दौर बाहर से लॉग कर देता है रूमन ली ज़ोंगों πो शめて मिल रहा होता है और दूने बादे किर कर दो प्रोट होते हैं दो कर दो जाती है और सॺ यदर भी आज नवी तौनОगी है कि मैं से प्रोट हुआ होता हुआ हुद कि जम्हें कि आदए हो जाए हुदा गाल और मुझे के DM' vest speaker से इस विएसे मैं तुम्हारे ले बिकुछ प्रेड कर रहा हूं digging और थी होती है। tunnels क्षक्र हे आद्में कि सुसक्राइब कराया तुम्हां किसका अंजा क्या होगा goes wrong going और रहा हम panstad hell GulON को مहें दरूमें h 보이 फिर वो पुलिस वाले जोंगू को वहां से ले जा रहे होते हैं और बाहर जेवान और मोने खड़ी होती है तो फिर जोंगू से बोड़ रहा होता है कि हमारे बीच में मिस्सेंडे स्टेंडिंग है जेवान वहां पर सुवन को बलाता है और मोने को वहां से ले जाने के लिए बोलता है मोने के जाने के बाद वो जोंगो से बोड़ रहा होता है कि अगर मैं तुम उसे कितना प्यार करते हो और फिर वो उसे फादर बोलता है जैसे ही जोंगो सुनता है वो हैरन हो जाता है और वो जेवान से बोल रहा होता है कि मैं तुमारा फादर नहीं हूं रोमन ली अपनी मदर्याने के बैकमी से मिल रहा होता है और उसे पूछ रहा होता है कि हमारा प्लैन सकस्वर हो गया है बैकमी मना करते है फिर रोमन ली बोल रहा होता है क्या हमें जेवान कोई बर्बाद करना होगा बैकमी हाँ बोलती है इसके बाद बैकमी वहाँ से चली जाती है फिर वो याद कर रही होती है कि आज से कई साल पहले वो चेर्मन आसंग्वान से मिल रही होती है वो उसे बोर्ड ही होती है क्या तुम जो भी पैसे को साथ हेरा फेरी किये वो मैंने नहीं किये बलक और तुम एक साल बाद मेरे पास वापस आ रही हो तुम एक लगता है कि जो भी तुम कहोगी मुझे बिलीव करूँगा फिर बैक में रोने लग जाती है और वो चेरवान संग्वान से बोर्ड की होती है कि तुम मुझे बिलीव नहीं करते हो और तुम भी बिल्कुल भी चोड़ी होती है अगले दिन जीवान होटल में जारह होता है तो ऑर रोमनली और वो भी जारह हँए के पीछा होता है बैकыт – आध रूमनली आड़ा झाल B accent 2, cuánt रूमनली कोछ